सकाम कार्यकर्ता एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से जो व्यक्ति इंद्रिय सुख के लिए सकाम गतिविधियों में लगे हुए हैं, उन्हें निर्धारित यज्ञ करना चाहिए, क्योंकि सकाम कार्यकर्ताओं द्वारा किए गए सभी पापों की प्रतिक्रिया से मुक्त होने का यही एकमात्र साधन है। ऐसे संचित पापों का प्रतिकार करने का साधन बलिदान है। जब ऐसे बलिदान किए जाते हैं तो देवता प्रसन्न होते हैं, जैसे जेलाधिकारी संतुष्ट होते हैं जब कैदियों को आज्ञाकारी प्रजा में बदल दिया जाता है। हालांकि भगवान चैतन्य ने केवल एक यज्ञ या बलिदान की सिफारिश की है, जिसे संकीर्तन यज्ञ, hare krishna का जाप कहा जाता है, जिसमें हर कोई भाग ले सकता है। इस प्रकार भक्त और सकाम कार्यकर्ता दोनों संकीर्तन यज्ञ के प्रदर्शन से समान लाभ प्राप्त कर सकते हैं। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स फ्रूटिव वर्कर्स श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। भगवान का भक्त गलत संगति के कारण कभी-कभी सकाम कार्यकर्ताओं का अनुकरण करता है। सकाम कार्यकर्ता भौतिक संसार पर अपना आधिपत्य जमाना चाहते हैं। इसी प्रकार एक नौसिखिया भक्त भक्ति सेवा के बदले में कुछ भौतिक शक्ति जमा करने की मूर्खतापूर्ण सोच रखता है। ऐसे मूर्ख भक्तों को कभी-कभी स्वयं भगवान ही कठिनाई में डाल देते हैं। एक विशेष कृपा के रूप में वह सभी भौतिक साज सज्जा को हटा सकता है। श्रीमद् भागवत एक मई उन्नीस। इनकम बुद्धिमान व्यक्तियों को कर्मी या सकाम कार्यकर्ता और ज्ञानी या शुष्क मानसिक सट्टेबाजों के रूप में जाना जाता है। लेकिन मनुष्यों के इन दो वर्गों से ऊपर दिव्यवादी है, जिसे सात्वत या भक्त के रूप में जाना जाता है, जो न तो अनियंत्रित भौतिक गतिविधियों में व्यस्त है और न ही भौतिक अटकलों में। वह भगवान की सकारात्मक सेवा में लगा हुआ है और इस प्रकार वे यह कर्मियों और ज्ञानियों के लिए अज्ञात उच्चतम आध्यात्मिक लाभ प्राप्त करता है। श्रीमद् भागवत एक जनवरी सत्रह। जब ऐसे बलिदान किए जाते हैं तो देवता प्रसन्न होते हैं, जैसे जेलाधिकारी संतुष्ट होते हैं जब कैदियों को आज्ञाकारी प्रजा में बदल दिया जाता है। हालांकि भगवान चैतन्य ने केवल एक यज्ञ या बलिदान की सिफारिश की है, जिसे संकीर्तन यज्ञ, hare krishna का जाप कहा जाता है, जिसमें हर कोई भाग ले सकता है। इस प्रकार भक्त और सकाम कार्यकर्ता दोनों संकीर्तन यज्ञ के प्रदर्शन से समान लाभ प्राप्त कर सकते हैं। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक छः बीस। केवल कंजूस लोग भौतिक बंधन में फंसने के लिए अपने कर्मों का फल भोगने की इच्छा रखते हैं। कृष्ण भावनामृत में काम करने के अलावा सभी गतिविधियां घृणित हैं, क्योंकि वे कार्यकर्ता को लगातार जन्म और मृत्यु के चक्र में बांध देती हैं।
अत मनुष्य को कभी भी कार्य का कारण बनने की इच्छा नहीं करनी चाहिए। कृष्ण की संतुष्टि के लिए सब कुछ कृष्ण भावनामृत में किया जाना चाहिए। bhagavad gita दो दशमलव चार नौ। एक व्यक्ति किसी विशेष प्रकार के काम या उसके परिणाम से बहुत अधिक जुड़ा होता है क्योंकि उसे भौतिकवाद या चूल्हा चौका और घर, पत्नी और बच्चों से बहुत अधिक लगाव होता है। ऐसे व्यक्ति को जीवन में उच्च उन्नति की कोई इच्छा नहीं होती है। वह बस इस दुनिया को यथासंभव भौतिक रूप से आरामदायक बनाने से चिंतित है। वह आमतौर पर बहुत लालची होता है और वह सोचता है कि जो कुछ भी उसने प्राप्त किया है वह स्थायी है और कभी भी खोने योग्य नहीं है। ऐसा व्यक्ति दूसरों से ईर्ष्या करता है और इंद्रिय तृप्ति के लिए कुछ भी गलत करने को तैयार रहता है। bhagavad gita अठारह दशमलव दो सात। प्रयाग में दशाश्वमेध घाट के तट पर भगवान ने लगातार दस दिनों तक रूप गोस्वामी को भगवान की भक्ति के विज्ञान का उपदेश दिया। उन्होंने गोस्वामी को चौरासी लाख प्रजातियों में जीवित प्राणियों के विभाजन की शिक्षा दी। फिर उन्होंने उसे मानव प्रजाति के बारे में सिखाया। उनमें से उन्होंने वैदिक सिद्धांतों के अनुयायियों को चुना, उनमें से सकाम कार्यकर्ताओं को, उनमें से अनुभवजन्य दार्शनिकों को और उनमें से मुक्त आत्माओं को चुना। श्रीमद्भागवत परिचय। यदि कोई सकाम कार्यकर्ता सोचता है कि भगवान कृष्ण एक साधारण नश्वर हैं, तो वह अपने सकाम कर्म के लक्ष्य स्वर्गीय ग्रहों तक उन्नति प्राप्त नहीं कर पाता है। और यदि कोई मानव विज्ञानी ज्ञानी एक अनुभवजन्य दार्शनिक होता है, तो वह ज्ञान की खोज के लक्ष्य भौतिक साधनों से मुक्ति को प्राप्त करने में भी विफल रहता है। बुद्धि द्वारा त्याग दो दशमलव आठ। जो लोग अपने कर्मों के फल की लालसा रखते हैं, वे अपने कर्मों को निष्पादित करने में कई कठिनाइयों का सामना करते हैं। उनकी कल्पना एक बंधे हुए बैल की तरह भटकती रहती है और इस दौरान उनका मन उन्हें निर्देशित करता है कि वही वास्तविक भोक्ता है। इसलिए इन मूर्ख विकृत कर्मियों के दिमाग को बाधित किए बिना बुद्धिमान व्यक्ति को उन्हें उस काम में लगाना चाहिए जिसमें वे विशेषज्ञ हैं और भगवान कृष्ण की सेवा में फल का उपयोग करना चाहिए। इस तरह की कार्यवाही से सकाम कार्यकर्ताओं का भगवान कृष्ण के साथ शाश्वत संबंध स्वतः ही उजागर हो जाएगा। बुद्धि द्वारा त्याग एक दशमलव आठ।